मैं बजट के ऊपर बात करना चाहता हूँ, तफसीली बात हुई है। बजट बड़ा सिंपल है, 8,000 अरब रुपए का। डॉक्टर साहब या फिर पीछे हो जाए या फिर thank you sir. तकरीबन 8,000 अरब रुपए का हमारा बजट है। हम तवक्को ये कर रहे हैं कि कोई 5700 अरब रुपया हमें हासिल हो जाएगा अपने रेवेन्यू सोर्सेज से। पहले पिछले साल तो के 4600-4700 अरब रुपया हमें हासिल हुआ है, तो हमारी तवक्को है कि 5700 अरब रुपया हम इन टैक्सेस से हासिल कर लेंगे। और उसके बाद जो हमारा खसारा होगा वो तकरीबन आप समझिए कि 3,000 अरब रुपए का हमारा खसारा होगा। अब ये पैसे जो हम जमा करेंगे इसमें से 57% जो हैं वो सूबों को चले जाएंगे। तो आप अंदाज़ा लगा लें कि जो 5700 अरब रुपए हमारे पास आएंगे उसका जो 57% है वो सूबों को चले जाएंगे। और उसके बाद जो बड़े बड़े खर्चे हैं वो हमारे हैं, कोई डेट फाइनेंसिंग है 2000 अरब रुपए की हमारी। उसके बाद हमने 700 अरब रुपया पे एंड पेंशन का देना है। और उसके बाद फिर तीसरा हमारा जो बजट है वो हमारा डिफेंस का है। डिफेंस में मैं ये बात बता दूं कि ये कोई दूसरा तीसरा मुसलसल साल है कि हम डिफेंस बजट को हमने उस तरह से नहीं बढ़ा सके जिस तरह से हमारे हमसाया ममालिक ने अपने बजट जो हैं वो बढ़ाए हैं। और उसकी सबसे बड़ी वजह ये है कि हम 2000 अरब रुपए से ज़्यादा इस वक्त उन कर्ज़ों का पैसा दे रहे हैं जो हमने नहीं लिए, जो हमारे इस साइड के ऊपर बैठे हुए दोस्तों ने लिए हैं। ये जो 2008 और 2018 का दौर था स्पीकर साहब, ये क्यों एक डेकेड ऑफ डार्कनेस था pakistan के लिए, ये क्यों एक स्याह दौर था? इसकी मिसाल सिर्फ मैं आपको ये बताना चाहता हूं, 1947 से लेके 2006 तक, ये थोड़ा जो बजट के ऊपर एक हमारे यहाँ बायस होती है और ये बात करते हैं कि ये महंगाई हो गई, जुल्म हो गया, लुट गए, मर गए, बर्बाद हो गए। वैसे तो खैर इनका यही नैरेटिव अगले 5-7 साल चलना है, क्योंकि हमारे दोस्तों ने, मैंने तो कल मशवरा भी दिया था पिछली दफ़ा कि खताती सीख लें तो आराम से यहीं पीछे से खताती की, नारे वगैरह लिखे, पीछे खड़े हो गए, लहरा दिया। 5-7 साल आप किन किन लोगों को हायर करते फिरेंगे, बचत भी हो जाएगी। तो इशू ये था, ये हमारी मुश्किलात क्यों हैं बजट की, आपके सामने मैंने रखा। हमारा खर्चा तकरीबन 8,000 8500 अरब रुपया है, हमारी आमदन 5,000 5,500 अरब रुपया है। तो जैसे घरों में होता है, हमारे अगर घरों में खर्चे ज़्यादा होंगे और हमारी जो आमदनी है कम होगी तो घर जो है वो प्रॉब्लम में होगा। अगर हमारी आमदनी ज़्यादा होगी और खर्चे कम होंगे तो घर खुशहाल होगा। हमारी यहाँ पे आपके सामने बजट में है, हमारी खर्चा ज़्यादा है, आमदनी कम है, इसलिए हम प्रॉब्लम में हैं। अब ये जो आमदनी कम है ये क्यों कम है जनाब स्पीकर?
1947 में pakistan आजाद हुआ। 1947 से लेकर 2008 तक, 1947 से लेकर 2008 तक pakistan ने कुल कर्जा, जो इंटरनेशनल कर्जा जो हमने लिया, फॉरेन डेट जिसको हम कहते हैं, वो लिया, वो था 6000 अरब रुपया। 1947 से लेके 2008 तक हमारा ये टोटल कर्जा था 6000 अरब रुपया। अब देखें इस 6000 अरब रुपए में हमने क्या क्या किया। हमने इस्लामाबाद का शहर बना लिया, हमने ग्वादर खरीद के उसको एक पूरी नई मार्केट बना दी, हमने दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी फौज खड़ी कर दी, हमने नेवी बेसिस बना दी, and to be fair with हमने मोटरवेज भी बना ली, हमने pakistan का इंफ्रास्ट्रक्चर खड़ा कर लिया। ये pakistan ने किया 1947 से 2008 तक 6000 अरब रुपए में। अब जनाब स्पीकर 2008 आता है और डेकेड ऑफ डार्कनेस के पहले जार आसिफ जरदारी साहब pakistan के ऊपर आते हैं और अचानक हमारा कर्जा जो 6000 अरब रुपए था वो बढ़ना शुरू हो जाता है। और जब अब हमारे ओवरसीज पाकिस्तानी जो यहां पे कहते हैं कि ओवरसीज पाकिस्तानियों को वोट का हक ही नहीं देना चाहिए, नवाज शरीफ और उनकी फैमिली जब 2018 में pakistan की जान छोड़ती है तो इन 10 सालों में pakistan का कर्जा बढ़कर हो जाता है 26,000 अरब रुपए। अब अंदाजा लगाइए, शेम खाकान अब्बासी साहब ने भी कह दिया क्योंकि वो समझते हैं, खाकान अब्बासी साहब हों, मिफ्ताह इस्माइल हों, जो लोग इकोनॉमी को समझते हैं, उन्होंने पहले इसहाक डार और कंपनी की मजम्मत की थी कि जिस तरह उन्होंने मईशत चलाई, और दुरुस्त तौर के ऊपर मैं तो हमेशा उनसे एग्री करता हूं कि उन्होंने जिस तरह से बेड़ा गर्क किया इकोनॉमी का। सो जनाब स्पीकर, 1947 से 2008 कुल कर्जा 6000 अरब रुपया, 2008 से 2018 कर्जा बढ़कर के चला गया 26,000 अरब रुपया।
जफर साहब, ये कैमरामैन जफर साहब, प्लीज बातें छोड़ दें, आप तकरीर सुनें जी।
उसके नतीजे में अब क्या हो रहा है? अब ये हो रहा है कि हमें हर साल 2000 अरब रुपया, जनाब स्पीकर 2000 अरब रुपया सिर्फ कर्जों की किस्तों में देना पड़ता, कर्जों के इंटरेस्ट में देना पड़ता है, उस सूद में देना पड़ता है जो इस साइड के ऊपर बैठे हुए हमारे दोस्तों ने pakistan के ऊपर मुसल्लत किया। अब सवाल और है, मैंने आपके सामने गिनवाया है कि 1947 से 2006 तक हमने ये चीजें बनाई, हमने फौज खड़ी की, हमने pakistan का इंफ्रास्ट्रक्चर बना दिया, हमने ग्वादर ले लिया, हमने ये सारे काम कर लिए। लेकिन सवाल ये पैदा होता है, इस 20,000 अरब रुपए में जो कर्जा इन्होंने लिया उसका इन्होंने क्या किया? इन्होंने क्या किया जनाब स्पीकर?
सबसे पहले इन्होंने बिजली के प्लांट लगाए। बिजली के प्लांट लगाने चाहिए थे, बिजली के प्लांट लगाना जरूरी था, लेकिन आप अंदाजा लगाइए कि किस लग्जरी तरीके से इन्होंने पैसे खर्चे। इन्होंने साहिवाल के अंदर कोयले का प्लांट लगाया। साहिवाल के अंदर कोयला नहीं होता, पूरी ट्रैक जो कोयला है वो कराची में आएगा, वहां से ट्रेन के ऊपर कोयला साहिवाल पहुंचेगा और वो बिजली बनेगी। पूरा इलाका जो ये सारा ट्रैक है, इसके राइट लेफ्ट के ऊपर सीरियस एनवायरमेंटल इश्यूज क्रिएट हो गए because उनकी प्लानिंग नहीं थी। इसी तरीके से जो हमारे दोस्त साहिवाल से यहां पे मुंतखब हैं वो आपको बता सकते हैं कि कितने बड़ा एनवायरमेंटल क्राइसिस खड़ा हो गया इनकी इस प्लानिंग की वजह से। इसके बाद इन्होंने क्या किया, इन्होंने लग्जरी प्रोजेक्ट्स क्रिएट किए। जो इस वक्त बिजली थी, जब जिस वक्त 2008 में पीपल्स पार्टी की हुकूमत आई थी, एक रुपया भी हमारा उस वक्त हम बिजली के जो कंपलसरी पेमेंट्स है वो नहीं कर रहे थे। जब नवाज शरीफ की हुकूमत आई, हमें 190 अरब रुपया कंपलसरी पेमेंट्स दिया जाना था उन पावर प्लांट्स का। जब ये गए हैं और 2018 में इमरान खान की हुकूमत आई, अब हमें जनाब स्पीकर 900 अरब रुपया देना पड़ता है कंपलसरी पेमेंट्स में। वो बिजली बनाए ना बनाए, हम यूज कर सके ना कर सके, इन्होंने बिजली के जो प्लांट लगाए उसके नतीजे में इस वक्त हमारी हालत यह है। और 2023 जब आएगा, जो इलेक्शन का साल होगा, उस साल हमें 1500 अरब रुपया देना पड़ेगा कंपलसरी पेमेंट्स में बिजली की। अब आप देखिए क्या क्या तमाम बिजली के प्लांट्स लगे, वो कैसे लगे, उनके पीछे क्या कहानियां हैं, बताने की जरूरत नहीं। कहानियां सुनाए तो फिर दोस्त नाराज हो जाते हैं, उठ के वॉकआउट करके चले जाते हैं, इसलिए उसकी तरफ मैं नहीं जाता। 2023 में हमने 1500 अरब रुपया कंपलसरी का इसका जो है पैसा देना है। अब ये देखिए, ये प्रोजेक्ट्स क्यों गैर जरूरी थे? ये प्रोजेक्ट इसलिए गैर जरूरी थे कि हमारी जो टोटल कैपेसिटी है बिजली घरों से पहुंचाने की घरों पे, वो सिर्फ 24,000 मेगावाट है। जब आप 24,000 मेगावाट बिजली उठा सकते हैं और उससे ज्यादा बिजली आप उठा ही नहीं सकते, तो आप बिजली के प्लांट्स क्यों लगा रहे थे? इस वक्त अगर 30,000 मेगावाट की हमारी कैपेसिटी है बिजली बनाने की और हमारे पास सलाहियत नहीं है कि हम 24,000 मेगावाट से ज्यादा बिजली उठा के डिस्ट्रीब्यूट कर सके, तो मुझे बताएं इसका कौन जिम्मेदार है? आज जो 900 अरब रुपया हम दे रहे हैं, अगर इसका कोई जिम्मेदार है तो वो ये साहिबान हमारे से सामना करना पड़ रहा है। और ये प्रॉब्लम 18वीं आईनी तरमीम के बाद प्रॉब्लम 18वीं आईनी तरमीम के बाद सूबों के पास बहुत बड़ा हिस्सा चला जाता है। अब हमसे जो ज़्यादा सवाल होते हैं जब हम अपने हलकों में जाते हैं, सवाल आता है कि आपका हमारे यहाँ गैस नहीं है, हमारे यहाँ सड़क का मामला नहीं है, हमारे अस्पताल अगर ख़राब हैं, हमारे यहाँ पुलिस लॉ एंड ऑर्डर नहीं है, हमारे स्कूलों में कमरे नहीं हैं, हमारे अस्पतालों में डॉक्टर नहीं है, तो ये किसने पूरा करना है? ये हमारे सूबों की जिम्मेदारियां हैं कि वो पूरा करें। सूबों में मसलन अगर आप इस वक्त कराची की सूरत हाल देखें, आप इस वक्त लाड़काना की सूरत हाल देखें, जहां पे लोग ये कह रहे हैं कि हमें सहूलतें नहीं मिली। इस साल के बजट में जनाब स्पीकर कोई 700 से लेके 750 अरब रुपया जो है वो सिंध हुकूमत को जा रहा है। ओवरऑल तकरीबन अभी तक इस साल से पहले 1600 से 1800 अरब रुपया जो है वो मुराद अली शाह साहब चीफ मिनिस्टर सिंध की डिस्क्रिप्शन पे दिया गया है। अब सवाल ये है कि जब आप ये पूछे कि जनाब ये पैसा गया किधर, आपने इतना पैसा 1600-1700 अरब रुपया आपने खर्च किया 2 सालों में, आखिर वो पैसा गया किधर, उसकी प्लानिंग किधर की गई? आज कराची के अंदर, आज आप देखिए कराची pakistan का सबसे बड़ा शहर है, अगर कोई मिनी pakistan है तो कराची है। आप अंदाजा लगाइए कि कराची की अपनी पुलिस ही नहीं है। क्या आप तसव्वुर कर सकते हैं कि कोई ऐसा शहर हो जो दुनिया का चौथा या पांचवां बड़ा शहर हो और उसकी अपनी पुलिस ना हो? आप तसव्वुर ही नहीं कर सकते। ये रेंजर्स को 1990 से रेंजर्स जो है वो वहां पे कराची में है और आज भी सिंध हुकूमत की कोई कैपेसिटी नहीं है कि वो अपनी कम से कम पुलिस को डेवलप कर सके। हमारा अगर ये वो पैसा है जो मैं 750 अरब रुपया जो सिंध को जा रहा है, ये मैं उस पैसे की बात कर रहा हूं जो NFC award के जरिए जा रहा है। ग्रांट्स के जरिए जो पैसा जा रहा है वो इसके अलावा है। आप देखिए कि तकरीबन जो इस वक्त बदीन है या घोटकी है, बदीन और घोटकी के नाम के ऊपर अरबहा रुपया जो है वो लिया जा रहा है। अगर आप उस पैसे का कंपैरिजन करें उन शहरों की हालत के साथ, उन शहरों को तो पेरिस होना चाहिए था। तो सवाल यह है पैसा किधर गया? मसला यह है जो इमरान खान क्यों करप्शन के खिलाफ खड़े हुए हैं? इमरान खान इसलिए करप्शन के खिलाफ खड़े होते हैं कि जब आप इतना पैसा जा रहा है और आगे लग नहीं रहा तो वो पैसा कहां जाता है? जनाब स्पीकर, वो स्पीकर, वो पैसा लंदन में जाता है, वो पैसा दुबई में जाता है, वो पैसा कनाडा में जाता है, वो पैसा अमेरिका में जाता है। ये बुनियादी मसला है pakistan के निज़ाम का, जहां पर दो खानदान बैठे, एक खानदान यहां से इस्लामाबाद से पैसे लेता है, वो पनामा में के जरिए लंदन में प्रॉपर्टियां खरीदता जा रहा है। दूसरा खानदान यहां से पैसे लेता है, वो दुबई में और कनाडा में और पेरिस में प्रॉपर्टीज ले जा रहा है। हमारा जो सारा पैसा है बजट का, ये जो बजट डेफिसिट है, आज अगर हमारे यहाँ महंगाई, आज अगर हमारे यहाँ आम आदमी जो है उसकी ज़िंदगी मुश्किल है, आज अगर डॉक्टर नहीं है अस्पताल में, आज टीचर नहीं है स्कूल में, तो इसकी जिम्मेदार ये लोग हैं जो हमारे दाएं तरफ बैठे हुए हैं। और अगर आज ये कहते हैं कि आमरियतों ने pakistan का ये हाल किया, मैं आपको बताना चाहता हूं जनाब स्पीकर, 13 साल से मुसलसल पीपल्स पार्टी सिंध में बरसर इख्तदार है। इतना बड़ा वक्त तो किसी आमिर को भी pakistan में नसीब नहीं हुआ जितना पीपल्स पार्टी को सिंध में मिला है। और आप सिंध की हालत देख लीजिए और इससे आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि pakistan का असल मसला जो है वो कौन है और क्या लोग हैं और कैसे जो है वो चल रहा है। अगर अपोजिशन की अपनी जेबें खाली नहीं है, इस वक्त क्या हो रहा है आप देखिए, जितने हमारे दोस्त यहाँ से खड़े हुए उन्होंने कहा कि बजट तो बड़ा बुरा है, लुट गए, मर गए, बर्बाद हो गए। इन्हीं के जो फाइनेंस मिनिस्टर थे मिफ्ताह इस्माइल साहब, जब उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की तो मिफ्ताह साहब से रिपोर्टर ने पूछा कि आपकी अपनी कंपनी का प्रॉफिट ट्रिपल कैसे हो गया? अगर हालात खराब है तो आपकी अपना कारोबार तो नीचे जाना चाहिए। हकीकत यह है जनाब स्पीकर कि आज इमरान खान की हुकूमत ने pakistan को उस सीधे रास्ते के ऊपर डाला है जिसके आगे इंशाअल्लाह ताला हमारी मंजिल है। हमने कोविड के दौरान 26 फरवरी को जब पहला कोविड का केस आया, हम कुछ भी अपना नहीं बना रहे थे, हम हर चीज अपनी इंपोर्ट कर रहे थे। हमारा जो डॉक्टर्स के लिबास हैं, हमारे प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट है, हमारा बाकी जो तमाम सामान है, मार्च के अंदर हमारे यहाँ सैनिटाइजर शॉर्ट हो गए। हमने इंशाअल्लाह वेंटिलेटर्स, ये सारी चीजें हम यहाँ नहीं बना रहे थे, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह विद इन 4 मंथ्स मुझे बहुत फख्र है pakistan के साइंसदानों के ऊपर, इंजीनियर्स के ऊपर, हमारे नौजवानों के ऊपर। 5 महीनों के अंदर जनाब स्पीकर हमारे जो ये हमारे इंजीनियर्स हैं, हमारे साइंसदान हैं, हमारी यूनिवर्सिटीज़ हैं, आज pakistan अल्हम्दुलिल्लाह कोविड मटेरियल का सबसे बड़ा एक्सपोर्टर है इस रीजन का। ये मुमकिन नहीं था इस क़यादत के बगैर जो कि इमरान खान ने हमें दी। अपोजिशन की लंबी लंबी तकरीरों से हमें फ़र्क नहीं पड़ता, इनकी बसियार गोई से खुद जो है वो अवाम भी तंग है और इससे इमरान जितनी तकरीरें ये करते हैं उससे इमरान खान से लोगों की वाबस्तगी और बढ़ती है, इमरान खान से लोगों का इश्क और बढ़ता है। और अगर pakistan में इस वक्त कोई उम्मीद है तो वो इमरान खान है। हम इसीलिए वजह है कि जो जो मुल्क की मुआशी तरक्की की रफ्तार तेज़ हो रही है, अपोजिशन की रफ्तार आहिस्ता आहिस्ता होते हैं बिल्कुल ब्रेक ही लग गई है। अभी तो समझ ही नहीं आ रही अपोजिशन को कि इनका लीडर कौन है। इनको कभी फजलुर रहमान साहब के पास जा रहे होते हैं, कभी शहबाज शरीफ साहब के पास जा रहे हैं, शहबाज शरीफ कहाँ से निकलते हैं हमें नहीं पता, वो कहाँ से हदायत ले रहे होते हैं। सो इसीलिए अपोजिशन की हमने देखा कि इस वक्त उनकी ना कोई लीडरशिप है, ना ही उनकी कोई सियासत है, और एक बिखरा हुआ ग्रोह है जिसको हम अपोजिशन कह रहे हैं। आज तक हम क्या बात कर रहे हैं, इन तमाम बातों के बावजूद हमने ये इमरान खान ने ये बात कही, हम अपोजिशन के साथ बड़े मसाइल पर बैठना चाहते हैं, हम बात करना चाहते हैं। हमने क्या कहा? हमने कहा इलेक्टोरल रिफॉर्म्स के ऊपर आइए हमारे साथ बात कीजिए। हमारे मिनिस्टर फॉर पार्लियामेंट्री अफेयर्स ने अक्टूबर लास्ट ईयर हमने अपना बिल पेश किया, उसमें 49 तरामीम हमने दी। हमने कहा जनाब बात सुनिए, हमारी लड़ाइयाँ झगड़े अपनी जगह के ऊपर हैं, बड़े मामलात के ऊपर बैठते हैं। बड़ा मामला सबसे बड़ा यह है कि हमारे और आपके दरमियान pakistan के अवाम में इमरान खान वो आदमी है जो अपने क्रिकेट के अरूज में न्यूट्रल एम्पायर लेके आया, और वही इमरान खान आपको ये दावत दे रहा है कि आइए, बजाय इसके कि हम एक दूसरे को कहते फिरे कि ये इलेक्शन सही नहीं हुआ, ये इलेक्शन सही नहीं हुआ, आइए बैठिए इलेक्टोरल रिफॉर्म्स के ऊपर बात कीजिए। लेकिन लगता यूं है कि इस वक्त अपोजिशन को चूंकि यकीन है कि अगले इलेक्शन में उनकी कोई, देखिए इलेक्शन में 1100-1150 सीटों के ऊपर आपने कैंडिडेट खड़े करने हैं। बड़ी माजरत के साथ पीपल्स पार्टी और PMLN दोनों जो हैं ये तो 450-500 से ज़्यादा उम्मीदवार खड़े करने की पोजीशन में नहीं है, क्योंकि एक बेचारी जो है वो सिंध की पार्टी बन गई है, दूसरी सेंट्रल पंजाब की पार्टी बन गई है, इसके बाद तो उनके पास कैंडिडेट ही नहीं है। लिहाजा इनको ये लग रहा है कि इनका ये बयानिया आना ज़रूरी है कि अगला इलेक्शन जो है वो रिग्ड होगा। अभी से एक प्लानिंग के तहत ये इंप्रेशन दिया जाता है कि अगला इलेक्शन जो है वो रिग्ड होगा, क्योंकि नजर आ रहा है कि अगले 5 साल फिर इमरान खान के। इसलिए अभी से एक ये इन्होंने प्लानिंग शुरू कर दी है, अभी से कहना शुरू कर दिया, अभी इलेक्शन 2 साल है, अभी से कहना शुरू कर दिया अगला इलेक्शन रिग्ड होगा, अगला इलेक्शन रिग्ड होगा। हम कह रहे हैं भाई बजाय इसके कि आप ये कहें कि अगला इलेक्शन रिग्ड होगा, आइए हमारे साथ बैठिए, बात करिए। हम चाहते हैं इलेक्शन को रिफॉर्म करना, हम चाहते हैं इलेक्शन के निज़ाम की इस्लाहात करना, आप आइए बैठिए। और दूसरी बात, आप हमारे साथ नहीं बैठना चाहते, हमारे मिनिस्ट्री फॉर पार्लियामेंट्री अफेयर्स ने बिल जमा कराया है, हम 49 तरामीम लेके आए हैं, तजावीज़ लेके आए हैं। आप अपनी तजावीज़ दे दीजिए, आप हमारी तजावीज़ ना माने। हमने कोई ये तो नहीं कि हमने जो लिख दिया है वो सहीफा है, हमसे बेहतर तजावीज़ ले आइए। हम क्या कह रहे हैं? हम कह रहे हैं इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन लानी चाहिए। हम क्यों कह रहे हैं? क्योंकि सारा जो झगड़ा है वो शुरू होता है जब आपका इलेक्शन 5 बजे ख़त्म होता है और सुबह रिजल्ट नहीं आता सुबह तक। हम कह रहे हैं कि उसके लिए हम इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन आइए, उसके ऊपर बैठे, उसको देखें, आप अप्रूव करें, हम इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन लेके आते हैं। हम इलेक्शन कमीशन को स्ट्रेंथन करना चाहते हैं, लेकिन अपोजिशन का मसला ही सिर्फ ये है और इसके अलावा कोई और तज्जिया मुमकिन नहीं है कि इनको नजर आ रहा है कि अगले 5 साल इमरान खान के, लिहाजा अभी से शुरू कर दो कि धांधली हुई है, धांधली हुई है, धांधली हुई है। लेकिन इसके बावजूद स्पीकर साहब, मैं ये समझता हूं लोग हमारी तरफ देखते, लोगों ने हमें एक दूसरे के ऊपर किताबें फेंकने के लिए यहाँ नहीं भेजा हुआ, लोगों ने हमें एक दूसरे को गालियां देने के लिए यहाँ नहीं भेजा हुआ, लोगों ने अपने मसाइल के हल के लिए हमें यहाँ भेजा हुआ। लिहाजा हमें अपने इख्तलाफात जारी रखें। कोई बिल्कुल सही बात है, जमहूरियत यही होती है, इनका एक नुक्ता नज़र है, हमारा दूसरा नुक्ता नज़र है, लेकिन इसके साथ साथ कुछ बड़े मामलात के ऊपर हमें ज़रूरत है मिल बैठने की भी। मिसाल के तौर के ऊपर अपोजिशन लीडर ने अपनी तकरीर में कहा कि हमें बैठना चाहिए। अपोजिशन लीडर की बात बिल्कुल सही है और मैं समझता हूं उन्होंने तीसरी दफा ये बात की, लेकिन मसला कहां पे आ रहा है? लग यूं रहा है कि अपोजिशन लीडर की पार्टी के अंदर अपोजिशन लीडर का कंट्रोल नहीं है। वो यहां पे कहते हैं कि हमें बात करनी चाहिए, वो चाहते हैं कि हमें बैठना चाहिए, लेकिन जब स्पीकर साहब, जब आपने उन्हें लेटर लिखा और कहा कि आइए फोकल ग्रुप बनाइए और हमसे बातचीत करिए, उनकी तरफ से जवाब नहीं आया। जब आप उनसे कहते हैं कि आइए जुडिशियल जो रिफॉर्म्स हैं उनके ऊपर बैठे बात करें, जवाब नहीं आता। असेंबली में वो तकरीर करते हैं, लेकिन लग यूं रहा है कि PMLN के अंदर लीडर ऑफ the opposition तो शहबाज शरीफ है, लेकिन फैसले जो हैं वो कोई और करता है। सो ये पहले आपस में बैठे, बजाय इसके कि हमारा यहाँ पे ऐवान के अंदर और सारी कौम का वक्त ज़ाया करें। पहली मेरी रिक्वेस्ट होगी कि आप लोग आपस में बैठें और फैसला करें कि आपकी पार्टी में फैसले किसने करने हैं, और फिर जिसने फैसला करना है उसको हमारे साथ बैठाइए। हम आपके साथ बातचीत के लिए तैयार हैं, हम आगे बढ़ने के लिए तैयार हैं, और हमें किन बातों के ऊपर आपसे बैठना चाहिए, बात करनी चाहिए। नंबर 1, इलेक्टोरल रिफॉर्म्स। सबसे इंपॉर्टेंट है कि इस मुल्क में इलेक्टोरल रिफॉर्म्स आए, और अगर आपको हमारे रिफॉर्म्स पसंद नहीं, आप अपने रिफॉर्म्स दें, हम उनके ऊपर बातचीत करेंगे। Number 2, judicial reforms. Pakistan में अदालती निज़ाम में बहुत खामियां हैं। हमें कोई शुबा ही नहीं होना चाहिए कि हमारे अदालती निज़ाम से लोग मुतमईन नहीं हैं, निज़ाम इंसाफ से लोग मुतमईन नहीं हैं। और आम आदमी ये समझता है, अभी जब रिपोर्ट आई और उसमें कहा गया कि pakistan का जो परसेप्शन इंडेक्स है वो नीचे गया है, और वो अगर किसी इदारे की वजह से नीचे गया तो वो हमारा अदालती निज़ाम की वजह से नीचे गया। लिहाजा अदालती निज़ाम में जजेस की अपॉइंटमेंट एक ऐसा काम है जिसके ऊपर हुकूमत और अपोजिशन को बैठना चाहिए। इसके साथ साथ जो सुप्रीम कोर्ट का जो स्ट्रक्चर है बेंच बनाने का, उसके ऊपर हमें और इनको बैठना चाहिए कि किस तरह से जो बेंचेस हैं वो बनने चाहिए। इसके साथ हमारे साथ इसके साथ ऊपर बैठना चाहिए कि हमें जो बड़े फैसले करने हैं। अफगानिस्तान के ऊपर जनाब स्पीकर हमें एक सूरत हाल का सामना है। अफगानिस्तान के ऊपर सोवियत यूनियन ने जब कब्जा किया था 1977-78 में जब ये मामला शुरू हुआ, हमसे पूछ के सोवियत यूनियन ने काबुल पे कब्जा नहीं किया था। उसामा बिन लादेन ने हमसे पूछ के न्यूयॉर्क को बम नहीं किया था, लेकिन उसके कॉन्सिक्वेंसेज आपको सहने पड़े। इसलिए मैं आपसे ये बताना चाहता हूं, वहां पर सूरत हाल खराब हो रही है। वहां की सूरत हाल pakistan में खराब हुई तो वो खराब सूरत हाल ये नहीं देखेगी कि हुकूमत का बंदा कौन है, अपोजिशन का बंदा कौन है, वो पूरे pakistan के हालात खराब होंगे। हमें उसके ऊपर संजीदगी से एक पॉलिसी लेने की जरूरत है। आज तक हमें नहीं पता, मैं जब हैरान हो जाता हूं जब मैं तकरीरें सुनता हूं बिलावल साहब की और मरियम बीबी की कि 30-30 साल हुकूमत की इनके खानदानों ने, आज तक इन्होंने हमें ये नहीं बताया किसी तकरीर में कि हम क्या करेंगे जो मुख्तलिफ होगा हमारे अब तक की हुकूमत से। मतलब हमारी फॉरेन पॉलिसी क्या है ये इन्होंने कभी नहीं बताया। हमारे अमेरिका से ताल्लुकात क्या होने चाहिए, हमारे अफगानिस्तान से ताल्लुकात का मामला किधर जाएगा, हमारे हिंदुस्तान के साथ अगर हम आगे बढ़ना चाहते हैं तो कैसे हमें बढ़ना चाहिए। अपोजिशन इस यही हालात बजट के हैं। आपको ने कहा बजट सही नहीं है, आप अपना ऑल्टरनेटिव बजट दीजिए। आप कहिए ये खर्चे कम कर दें, ये खर्चे बढ़ा दें, यहां से आप आमदनी ले लें, आप हमें अपना ऑल्टरनेटिव बजट दीजिए। कोई सीरियस डिबेट अभी तक अपोजिशन की तरफ से बजट के ऊपर नहीं आई, और इसलिए नहीं आई कि पढ़ना ही नहीं है। हमने ये सिर्फ यहां पे आना है और रवायती सियासी बातें करके अल्लाह अल्लाह खैर सल्लाह। और ये गलत फहमी है कि इमरान खान की ज़ात को आप निशाना बनाएंगे तो उससे आपकी पॉपुलैरिटी बढ़ेगी। हकीकत यह है कि इमरान खान की ज़ात को आप जितना निशाना बनाएंगे इतना ही इमरान खान पॉपुलर होगा, इतना ही इमरान खान ऊपर जाएगा, उनको फर्क नहीं पड़ता। मैं अपोजिशन से यह कहना चाहूंगा कि आप हुकूमत के ऊपर तनकीद आपका हक है, आप ज़रूर तनकीद कीजिए, लेकिन कुछ पॉजिटिव कंट्रीब्यूशन भी कीजिए pakistan के निज़ाम में। आप अपनी तजावीज़ लेकर के आएँ, हम उसके ऊपर कंसिडरेशन के लिए तैयार हैं। लेकिन इस वक्त जो माहौल बना है, मैं समझता हूँ पिछले दिनों से जिस किस्म का माहौल रहा और बड़ी आपके ऑफिस की बड़ी कंट्रीब्यूशन है कि वो माहौल जो है वो वापस आया और हम यहाँ पे कम अज़ कम कुछ बात करने की पोजीशन में हुए। हाउस से ये पैगाम जाना pakistan के लोगों को कि pakistan के लोगों के मसाइल यहाँ पर डिस्कस होते हैं, pakistan के लोगों के मसाइल के हल यहाँ के उनके नुमाइंदे देते हैं। ये देखिए हमारे लिए बहुत बड़ा एजाज़ है जनाब स्पीकर, 22 करोड़ लोगों का मुल्क है pakistan, दुनिया की 5वीं बड़ी रियासत है। हम 7 उन मुल्कों में हैं जो एटमी ताकत है और हम सिर्फ 342 लोग हैं या 22 करोड़ लोगों की यहाँ पे नुमाइंदगी कर रहे हैं। ये हम सब के लिए एक बहुत बड़े एजाज़ की बात है। हमें इसको कभी कभी भी पसे पुश्त नहीं डालना चाहिए, हमें अपनी जिम्मेदारियों का एहसास करना चाहिए और हमें वो काम करने चाहिए जिससे हमारा आम आदमी को लगे कि यहाँ पर जो बात हो रही है, यहाँ पे जो गुफ्तगू हो रही है, उसमें उनका हिस्सा है। जब इस इजलास की प्रोसीडिंग्स होती हों तो आम आदमी मुड़ के इस हाउस की तरफ देखे कि यहाँ पर हमारी बात हो रही है। लेकिन बदकिस्मती से जिस किस्म का माहौल बनता जाता है या जिस किस्म का माहौल बना दिया जाता है, उससे फिर आम आदमी सोचता है कि यहाँ पे तो पॉलिसी के फैसले नहीं होते, पॉलिसी के फैसले तो बाहर होते हैं और इनमें क्या ज़रूरत है हमें इस हाउस के ऊपर अपना वक्त ज़ाया करने की। लिहाजा मेरी गुजारिश ये होगी कि बिल्कुल सही है आप तनकीद कीजिए, बिल्कुल सही है आप हुकूमत के ऊपर अपना जो गुस्सा है वो निकालें, लेकिन इसके साथ कुछ पॉजिटिव कंट्रीब्यूशन भी कीजिए कि आप चाहते किस तरह हैं, हम किस तरह से अभी हमारे 2 साल हुकूमत के हैं, हमें बताइए हमने आगे कैसे बढ़ना है। आप हमें बताइए, हम आपके साथ कदम से कदम मिला के चलने को तैयार हैं। लेकिन खुदा के लिए ये जो नेगेटिव आपकी पॉलिटिक्स है, अपने जो मनफी सियासत का जो आपने एक बीड़ा उठाया है, इसको आप हटा दीजिए, मुस्बत सियासत की तरफ आइए। आइए हम और आप मिलके pakistan को यहाँ से आगे लेके चलते हैं। बहुत शुक्रिया।